हाई पोक्स हो आज एक बहुत जाता क्रूशियल और क्रिटिकल टॉपिक की बात करेंगे चार्ड्स के बारे में हम सब लोग मैक्सिमम लोग आजकल चार्ड्स देखने लगे इन फैक्ट आप लोग गल्लत हो चुकी हो अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम लोग यह बस कमपणी के बिजनस के थ्रू बनती है रीजर होना चाहिए कैंडल स्टिक बनने का अब बीसिकलि अगर आप देखोगे तो कमपणी की दो चीज़े होती है इस टॉप मार्केट पे किसे भी कमपणी को अगर लिस्ट किया जाता है तो कमपणी जो है अपने business के दम पे list होती है और company का जो price भी है अपने business के दम पे increase होता है, decrease होता है until आप वो small SME companies में invest कर दो और फिर बोलो कि भाई मेरा जो price है वो 180X हो गया, 200X हो गया बले ही आपका business खराब है ये वाले case में मैं आपको lucky बोल सकता हूँ बात ये है कि आप लोग सिर्फ charts देख रहे हो सब लोग सिर्फ charts देख रहे और कुछ नहीं देख रहे है, लोगों को business के बारे में नहीं पता है अगर आप सीधा आके HDFC का chart देखोगे तो आपको chart पे कुछ नहीं दिखेगा सिर्फ candlesticks दिखेगी और इस पर बहुत सारे ट्रेडर लोग आकर बोलेगे कि भाई, chart पे तो previous pattern दिखता है stock के price का stock के price के बिना तो stock market में कुछ हो ही नहीं सकता है अरे मेरे भाई, आपको एक बात बतानी है मुझे कि company तो market में listed है price तोड़ी ना listed है उसका basically business listed है stock market के अंदर लोग जो है invest कर रहे उस business के basis पे invest कर रहे है आप सिर्फ chart कैसे देख सकते हो mentality क्या हो गया पता है मुझे chart से problem नहीं है वैसे नहीं बूल रहा हूँ technical analysis जो है बेकारे technical analysis करनी ही नीचीए in fact technical analysis आपको बतादा है अगर कोई investor है वो अभी अभी stock market के अंदर enter कर रहा है वो रोज देख रहा है कि इसके chart पे तो यह pattern बन रहा है अब HDFC का एक example ले लेते हैं क्योंकि example के बिना किसी को समझ नहीं आता है HDFC का example लेंगे देखो आप HDFC के stock को देखोगी HDFC के stock ने पिछले तीन साल के अंदर जादा कुछ return नहीं दिया है HDFC यह जो stock है यह बहुत बड़ा undervalued stock है इस से best तो इस दुनिया में कोई stock ही नहीं हो सकता अब आपका धर वगेरा सब कुछ sell कर दो और HDFC के अंदर invest कर तो बहुत छारे fund managers वगेरा ने आके बोला in fact बहुत सारे जो chartist है वो भी बोल रहते है जब HDFC उठेगा तो market उठेगा हाँ obviously उठेगा HDFC जो है Nifty के market cap में number one पे listed company है पूरे Nifty के अंदर HDFC का market cap है वो सबसे जादा है तो obviously Nifty जो है index है HDFC जब increase होगा तो Nifty का जो price है वो increase हो जाएगा बट आपने कभी सोचा है कि यार आप HDFC को देख रहे हो chart pattern पे decide कर रहे हो अपने investing के decisions बना रहे हो अप इतनी आपके जो महनत की savings होती है आपके जो महनत की earnings होती है वो आप सिफके chart के basis पे कर रहे हो अब chart क्या होता है पहले एक बात समझ लेते है पहले chart का fundamental समझ लेते है फिर आप आपके fundamental दिमाग में चलाना एक बार बात करते है तो chart क्या होता है chart बेसे के आपको दिखाता है कि इस stock का price इतना था और opening इस्ते पे हुआ closing इतने पे हुआ इस stock की जो demand है वो इतनी है फिलाल supply हो रही है मतलब लोग जो है stock को sell कर रहे अब लोग कोई भी इंसान stock को buy sell क्यों करता है मैं trader इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं investor की बात कर रहा हूँ अब मैं जानता हूँ कि maximum लोग बोलेगे कि भई हमने तो किसी ने बता दिया था हमें तो tip मिल गए थी इसलिए हम buy sell कर रहे हमें आता तोड़ी ना है यही तो दिक्कत maximum लोगों के सक्थ कि आता है नहीं है ना कुछ बोलो क्या गरते सिर्व आते है चार देखते है बोलेंगे कि दिखो यार HDFC का चार देख लो HDFC के चार पर पैटन बन रहा है यह वाला पैटन बन रहा है यह देख लो भही मुझे एक बात बताओ आप HDFC के अंदर इंवस्ट कर रहे हो आप पैटन के लिए इंवस्ट कर रहे हो या बिसनस के लिए इंवस्ट कर रहे हो अभी कोई-कोई लोग जो स्मार्ट लोग होते है मैं आपको एक इंग्सेमपल दिखा देता हूँ अगर आप HDFC के कॉंकोल ट्रांस्क्रिप्ट में जाके देखोगा आप कॉंकोल ट्रांस्क्रिप्ट हर कम्पनी करती है जिसमें कम्पनी का जो management है वो आता है 10% up हो रहा है, 10% down हो रहा है लोगों को reason नहीं पता 10% up क्यों हो रहा है 10% down क्यों हो रहा है टोगों की mentality क्या हो गए ही कि 10% up हो रहा है चार्ट पर यह pattern बन रहा होगा चार्ट पर यह चल रहा होगा, चार्ट पर वो चल रहा होगा तो अगर आप देख सकते हो कि management के आप इसमें से चेक करो नुवामा wealth management ये आकर यहां बैठे हुग है दूसरी आप दूसरी लोगों को चेक करो हैं जो questions है इनके शुरू के नाम चेक करना from autonomous आपको यहां Goldman Sachs अपकी बड़ी-बड़ी जित्ती भी asset management companies है सबके नाम इस control के अंदर दिखेगे अब वो control के अंदर नाम दूनने पड़ेगे अब zomato का भी चेक कर लो जाकर ऐसा नहीं है कि सिफ zomato case में है zomato case में भी यह जो चीज़े हर एक stop पर अपलाए होती है प्राइस पर हर चीज़ होती है बिना प्राइस के stop market में कुछ चल नहीं सकता है बेटा business नाम की चीज़ होती है business analysis नाम की चीज़ होती है फिर तो यह सारे जो analyst बड़े बड़े बैटे है Goldman Sachs वगेरा कि यह तो गदे है ना क्योंकि यह लोग आकर बैट रहे हैं कॉनकोल अटेंट कर रहे हैं कॉनकोल ट्रांस्क्रिप्स पढ़ रहे हैं उन्हें तो कुछ पता है निए अगर चार्ट पर पैसे बनाना इतना easy होता तो सब लोग आज चार्ट देखकर ही पैसे बना रहे होते है एक और बात बता तो अब इस पर देखलो HDFC के इस पर देखलो लोग बोल रहे है कि जो मैटो के स्टॉक ने बहुत अच्छा का सा रिटन दिया हां दिया क्यों दिया वही रीजन भी तो जान लो बिना रीजन के कोई स्टॉक जो है रिटन तो नहीं देता है अब देखो जो मैटो का चार्ड देखलो जो मैटो के स्टॉक ने अच्छा का सा रिटन दिया अब बहुत लोग आकर बोले थे कि जो मैटो का जो स्टॉक है आज के डेट पे 286 के प्राइस पे क्यों है वो समझ लो ना क्योंकि जो मैटो जो है कॉंस्टेटली अपनी जो रेविन्यू से वो ग्रो कर रहा है जो मैटो की जागर कॉन कोल पेडलो जो मैटो की कॉन कोल में अगर आप नूडिस करोगे तो जो मैटो का मैरेजमेंट 50-50% 60-60% के गाइड़न्स दे रहा है बलेंकिट जो है अभी बिट्टा पॉजिटिव दी रहे दी रहे हो जाएगा बलेंकिट के जो ये डार्क स्टोस है वो 50% के रेंज पर एक्स्पांड कर रहे है इनका प्लान है तो ये सारी जो चीजे होत अब तो औप लाइन हो गया बॉटम लाइन हो गया एक बात है बट बीसिकली टॉप लाइन के ग्रोथ को जादा वैल्ली होती है क्योंकि आपका अगर टॉप लैंग डुर करेगा तो ये बॉटम लाइन ग्रोट करेगा अटिल आपके कॉछी कमपनी के पास बहुत बड़ा स्टॉप मार्केट का जो है अवर्नेस हो रहा है और जब किसी को स्टॉप मार्केट का अवर्नेस होता है वो नॉमली आकर यूट्यूब पर सर्च करेगा कि भाई स्टॉप मार्केट में ट्रेड केसे करते हैं यही सबसे प्राइमेरी चीज होती है जो कोई इंसान आकर सर्च करता है फिर इसके साथ साथ वो देखेगा कि how to invest in stock market उसमें कोई-कोई पागल लोग आकर इन्हें बता देते हैं कि भही ये pattern देखो वो pattern देखो ये chart पे level देखो वो chart पे level देखो अरे nonsense business तो देखो business देखना तो कोई किसी को बताता ही नहीं है तो अगर आपको किसे पे company का real reason समझ नहीं कि price increase की हो रहा है price decrease की हो रहा है तो आप company के control transcripts पढ़ लो अब research report में recommend नहीं करता हूँ पढ़ना क्योंकि अब एक recently case पढ़ता था garden ridge shipbuilders ये जो company अब ICICI ने क्या किया था garden ridge को उन्होंने 50% down का target दिया था अब ये research companies में को बिल्कुल भरोसनी होता है क्योंकि इन्होंने 50% down का target दिया और आज के date पर अगर आज जो भी date है उससे सबसे आज जो है defense companies जो है high पर high जा रही है अब इन्होंने target जो है डाउन तो दे दिया था अगर आप देखोगे तो दूसरी जो companies है मसदा हो डॉक उन सबके सबसे अगर आप देखोगे तो market cap to sales garden ridge का जो ratio है वो सबसे कम ता तो garden ridge जो है सबसे अच्छी valuation पे अवले बलता है और garden ridge जो है अपने revenues के fast pace पे ग्रो कर रहा था अगर आप garden ridge के notes पड़ोगे notes तो basically मैं recommend नहीं करूँगा पढ़ना कि अब यह कॉन्कॉल ट्रांस्क्रिप्ट जो पढ़ना होता है हर एक इंसान की बात नहीं होती है क्योंकि आपको जो भी companies उस पीर के space में होती है हर एक company की कॉन्कॉल पढ़नी पढ़ती है उसे तरीके से बोल सकते हो वरना आपको क्या पता कि HDFC का management जो बोल रहा है वो बोल important है और इतने documents पढ़ना हर एक को possible नहीं होता है अब देखोगे कि 1414 pages के सिर्फ black and white text है इससे जादा कुछ नहीं लिखा है बस बाते लिखी है management की और जो analyst उनसे बाते कर रहे है बड़ी बड़ी companies के उनके बारे में लिखा है तो आपको कहा interest आएगा आप तो बोल हो आपको समझने में help करते कि company का जो price है किस pattern पर जा रहा है यह सब चीज़ें चार्ट समय समझा देते है लेकिन चार्ट के basis पर अगर आप investment decisions रेते हो आप से सोचते हो वही चार्ट ही सब कुछ है तो फिर आपके mentality में दिक्कत है आप all time loss बनाते रहोगे थोड़ा बहुत profit भी हो जाएगा कुछ time के लिए six months के लिए seven months के लिए लेकिन इसको मैं पूलता हो beginners लग यह जो होता है यह beginners लग होता है यह शुरू-शुरू में profit बना देते हैं बहुत चार्ट बनाते हैं तो हर एक का जो mentality होता है वो लग लग है maximum लोग मैं साथ अब भले ही आप मुझे मुझे बोल दो कि भी तेरा mentality का लगत है दिकत नहीं हुझे आप मतलब अगर मुझे यह बोल रहो तो आप यह भी बोल रहो कि JP Morgan आपका Morgan Stanley इसके सथ सथ Goldman Sachs वगेरा तो पागल है ना उनके analyst आकर इन्हें बीचते कॉन कॉल मैं और कॉन कॉल मैं questions पूछने बोलते हैं यह दे अब बोलोगे कि चार्ट तो यूजी नहीं हो चार्ट तो मैं यूजी नहीं करूगा मैं तो सिफ कॉन कॉल पड़ूगा तो यह भी गलत है क्योंगे आप जो है stock market के अंदर हो आप एक probabilistic investor हो आप कोई बहुत बड़ा ego लेकर नहीं आया हो कि चार्ट बखवा से यह बखवा Phase 2 stage 3 stage 4, stage 4 के अंदर company का जो prize ओज रिक्लाइन हो जाता है stage 3 के अंतर constant हो जाता है मतरा fix हो जाता है stage 2 के अंदर जो prize उने क्री रगता है स्टार्ट कर देती है, एक और बड़ा एक्जाम्पल है, पीजी एलेक्ट्रपस, सारे एक्जाम्पल सी है, बेसिकली जित्वी लिस्टेड कंपनी है, हर एक कंपनी इस पर ही चलती है, अंटिर आप स्कैम वाली कंपनी चूड़तो, तो आप इस पर देखो के तो इस जैसे ही स्टार्ट करती है, इसके स्टॉक प्राइस के अंदर मुवमेट देखने मल गया, अब चार्ट वाले जो मेरी बात नहीं मान रहे है, उनके लिए भी मैं ये वीडियो रख रहू, अगर आप ये चार्ट वाली चीज जो है, आपके दिमाग से निकाल दे तो ये देखो, पी सेकेंड एपें 2024 से प्राइस जो है, एकदम से इंक्रीज होने लगा, अब ये प्राइस जो है, इंक्रीज होना क्यों स्टार्ट हो गया, पीज लेक्टोफलास का वो तो आपने कभी समझा नहीं, आप तो सीता चार्ट देखते रहे है, आप तो पैटर्न ही डूगता रहे बिजनेस ट्राइक करती है, कोई बिजनेस अच्छा करता है तो उसे रती है, इसकराब करता है तो उसे निकाल देती है, mutual funds ये ही करते है, कोई बस बता नहीं रहे है, कोई इस पर बात नहीं कर रहे है, maximum लोग क्या बर रहे है, चार्ट पर बात कर रहे है, डेंशन सीख कर र और बMichल आप मैं आप इन्वीस्टर पिराक हुआए सब्लिकर सुना है लुजेते हैं अगर पिर लाइन्स क्म्मmäßकेशन को मिला एस एक पागल करूगा तो आज उस company की क्या हालत हो जाती है बहुत सारी companies जो है वो बंज भी हो चुके तो ये buy and old वाली strategy जो है हर बार काम नहीं करती है जिसे कि आप देखोगे तो तो ये जो strategy है ये हर बार काम नहीं करती है आपको जो है businesses को track करते रहना पड़ता है और track करना है तो कॉन कॉल पड़ते रहना पड़ेगा सिफ प्राइस ट्राइकिंग से ये जो बच्चेगीरी होती है ये भाई ये देखो ये support है भाई ये देखो ये pattern है देखो cup and handle pattern बन रहा है इससे कुछ नहीं होगा तो बस वीडियो को इतना ही रखते बच्चेगीर